Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Allied Digital Services की ओर से मार्च क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। स्टैंड अलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट आउट हो चुका है, क्वार्टर एंडेड और फाइनेंशियल ईयर एंडेड का। और फाइव रुपीज़ पर इक्विटी शेयर का एक डिविडेंड यहाँ पे जैसे one point five rupees पर इक्विटी शेयर का जैसे डिविडेंड कंपनी जैसे रिकमेंड किया गया है, डिविडेंड कंपनी दे रही है, इसका अप्रूवल एनुअल जनरल मीटिंग में किया जाएगा। तो हम लोग चलते हैं कंपनी के रिजल्ट्स पर और पहले कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट कवर करेंगे। लैक्स में नंबर्स दिए गए हैं। इनकम की बात करें तो इस बार का इनकम कंपनी जनरेट का पहले क्वार्टर एंडेड को हम लोग कवर करेंगे। इनकम है 176.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 171.6 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 166 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। एक्सपेंस 158 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 155.5 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 152 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। एक्सपेंसेस भी कंपनी का इंक्रीज हुआ, यहाँ पर इंक्रीज है quarter on quarter year on year में। जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 18.8 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 16.1 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 13.2 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट कंपनी का है इस बार का अगर देखा जाए तो यहाँ पे डिसकंटिन्यूड ऑपरेशन के बाद जो प्रॉफिट निकल के आया है, यहाँ पे देखिए बिफोर जो कि 14 करोड़ का है, पिछले क्वार्टर में 11.6 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 9.5 करोड़ का इंक्रीज हुआ quarter on quarter year on year में। लेकिन 23 में मार्च 23 क्वार्टर में 46 करोड़ का यहाँ पे एक्सेप्शनल आइटम यहाँ पे मतलब जो है सो लॉसेज देखने को मिला, क्योंकि डिसकंटिन्यूड ऑपरेशन से 64.9 करोड़ का लॉस हुआ था और उसमें टैक्स जो 18 करोड़ का पे करना पड़ा था। लेकिन फिर भी गाइस कंपनी बहुत अच्छे रिजल्ट पेश किया है। EPS two point four six rupees का quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। फाइनेंशियल ईयर एंडेड में इनकम है 688 करोड़ का, 23 में 665.7 करोड़ का इनकम इंक्रीज किया है। एक्सपेंस 622 5.2 करोड़ का, 23 में 592.7 करोड़ का एक्सपेंस भी इंक्रीज है और बहुत ज़्यादा एक्सपेंस हुआ, इसके कारण प्रॉफिट में डाउन है। और यहाँ पे गाइस कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है अगर देखा जाए तो 45.8 करोड़ का, 23 में 53.7 करोड़ का, बहुत ज़्यादा डाउन देखने को मिल रही है। नेट प्रॉफिट है कंपनी का यहाँ पे इंक्रीज किया नेट प्रॉफिट में, क्योंकि डिसकंटिन्यूड ऑपरेशन से 46 करोड़ का लॉस हुआ था, जिसके कारण प्रॉफिट है 45.8 करोड़ का और 23 में 46.8 करोड़ का लॉस हुआ था, जो कि इस बार इंक्रीज किया है। देख सकते हैं EPS eight point two zero seven rupees का 23 से इंक्रीज करता हुआ देखने को मिल रही है। तो गाइस कंपनी का ओवरऑल यहाँ पे अगर देखा जाए तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट कंपनी पेश किया क्वार्टर एंडेड में, अगर फाइनेंशियल एंडेड में। अगर सेगमेंट वाइज बात करें सर्विसेज, सॉल्यूशंस और अनएलोकेबल, इन सभी से रेवेन्यू जनरेट कर रहा है, क्वार्टर एंडेड हो या फाइनेंशियल ईयर एंडेड, इंक्रीज करता हुआ देखने को मिला है। स्टैंडअलोन फाइनेंशियल रिजल्ट में कंपनी का इनकम है इस बार का अगर देखा जाए तो 83 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 69.6 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 65.6 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों के इनकम इंक्रीज किया है। एक्सपेंस हुआ 73.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 61 करोड़ का, मार्च 23 क्वार्टर में 63.4 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year के एक्सपेंस में भी इंक्रीज किया। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 9.3 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 8.5 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 2.2 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट है 6.8 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 6.1 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में Forty eight point six crore का लॉस हुआ है डिसकंटिन्यूड ऑपरेशन के कारण, जिसके कारण quarter on quarter year on year में इंक्रीज करता हुआ देखने को मिला है। EPS one point one nine rupees का quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया। तो गाइस कंपनी का ओवरऑल रिजल्ट बहुत ही स्ट्रॉन्ग पेश है, क्योंकि इनकम और प्रॉफिट दोनों इंक्रीज करी और रिजल्ट कंपनी का सेवन टेन में इसका रिजल्ट आया है। वन हंड्रेड फिफ्टी वन रुपीज़ पे आज क्लोज किया था और वन पॉइंट एट परसेंट का प्रॉफिट दिया था आज के दिन इसको शेयर में। वन मंथ में टेन परसेंट का प्रॉफिट और सिक्स मंथ में ट्वेंटी फाइव परसेंट का प्रॉफिट। गाइस एक बहुत बड़ा सपोर्ट लिया था कंपनी थर्टीन मई को, लेकिन उसके बाद कंपनी जो है तो वापस एक बहुत बड़ा रिकवर करता हुआ देखने को मिला है। अगर आप इसमें एंट्री करना चाहते हैं गाइस मीडियम टर्म के लिए आप इसमें एंट्री कर सकते हैं, होल्ड करना चाहते हैं आप इसको होल्ड भी कंटिन्यू कर सकते हैं। तो हम लोग जो है वीडियो कहीं पर एंड करते हैं, अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.